छोड़ चुके हैं I A S की जॉब, बने राष्ट्रपति कैंडिडेट। राष्ट्रपति चुनाव के लिए एन डी ए ने Ram Nath Kovind इकहत्तर का नाम अपने उम्मीदवार के रूप में तय किया है। सोमवार को बी जे पी की संसदीय दल की बैठक में यह फैसला हुआ। वर्तमान में बिहार के राज्यपाल Ram Nath Kovind यू पी के कानपुर के रहने वाले हैं। आपको इनकी पर्सनल लाइफ और कुछ किस्सों के बारे में बताने जा रहा है। घर के बाहर बने चबूतरे पर बैठ करते थे पढ़ाई। इनका जन्म एक अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को यू पी के कानपुर देहात के एक छोटे से गांव परौख के झींझक कस्बे में हुआ। इनकी शुरुआती पढ़ाई संदलपुर ब्लॉक के गांव खानपुर से हुई। बचपन के दोस्त वीरेंद्र सिंह ने बताया, हमारे फ्रेंड सर्कल में रामनाथ पढ़ाई में सबसे तेज थे। जब हम खेलते थे तो वे घर के बाहर बने चबूतरे पर बैठ पढ़ाई किया करते थे। उस समय गांव में स्कूल न के बराबर होते थे। इस वजह से गांव के ज्यादातर बच्चे पांचवीं के बाद पिता के काम धंधों में हाथ बंटाने लगते थे। रामनाथ पांच भाइयों में सबसे छोटे हैं। इनके पिता मैकूलाल गांव में ही स्थित एक प्राचीन मंदिर के पुजारी थे। ये खेती किसानी भी करते थे, लेकिन पूजा पाठ और किसानी से कम ही इनकम होती थी। किसी तरह वो परिवार का भरण पोषण करते थे। आठ किमी दूर जाते थे पढ़ने। वीरेंद्र सिंह ने बताया, रामनाथ पढ़ने के लिए गांव से करीब आठ किमी दूर प्रयागपुर दिलवल जाते थे। यहीं से इन्होंने आठवीं तक की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद कानपुर के B N I S D शिक्षा निकेतन से बारहवीं की पढ़ाई की। फिर D A V law college से ग्रेजुएशन किया। इस दौरान वे कई बार गांव अपने घर आए। हालांकि माता पिता के देहांत के बाद उन्होंने गांव आना छोड़ दिया। तीसरी बार में क्लियर किया था I A S exam, लेकिन Ram Nath Kovind देश की सर्वोच्च सिविल सेवा में जाना चाहते थे, इसके लिए उन्होंने I A S का एग्जाम भी दिया। पहले और दूसरे अटेम्प्ट में वे असफल रहे। तीसरी बार में उन्होंने एग्जाम क्लियर किया। हालांकि उन्होंने I A S की जॉब ठुकरा दी क्योंकि उन्हें एलाइड सेवा में नौकरी मिल गई थी। घाटमपुर लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में रखा कदम। कानपुर से ग्रेजुएशन करने के बाद Ram Nath Kovind ने दिल्ली हाईकोर्ट में वकालत की प्रैक्टिस शुरू की। इस दौरान वो सुप्रीम कोर्ट के जूनियर काउंसलर के पद पर रहे। साल उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद वे तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के निजी सचिव बने। इसके बाद बी जे पी के संपर्क में आए कोविंद को पार्टी ने साल उन्नीस सौ नब्बे में घाटमपुर लोकसभा सीट से चुनाव के मैदान में उतारा। हालांकि उन्हें हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद साल दो हज़ार सात में उन्हें भोगनीपुर सीट से चुनाव लड़ाया गया, लेकिन इस बार भी उनकी किस्मत ने धोखा दिया और वे हार गए। उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार तक यू पी से रहे राज्यसभा के सदस्य। पेशे से एडवोकेट कोविंद उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार छह के बीच दो बार राज्यसभा के लिए चुने जा चुके हैं। वे उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार दो के बीच बी जे पी दलित मोर्चा के प्रेसिडेंट और ऑल इंडिया कोली समाज के प्रेसिडेंट भी रहे। बी जे पी के नेशनल स्पोक्सपर्सन भी रह चुके हैं। पी एम ने कहा, कोविंद अलग तरह के राष्ट्रपति होंगे। नरेंद्र मोदी ने कहा, मैं आश्वस्त हूं कि Ram Nath Kovind अलग तरह के राष्ट्रपति होंगे। वे गरीबों, दलितों और पिछड़े वर्ग के लोगों की आवाज उठाते रहेंगे। वे कानून के अच्छे जानकार हैं और संविधान के एक सपर्क भी हैं। इसका।